JAI HIND, नमस्कार, मैं विराट चौधरी, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल फौजी मैथ अकेडमी में। दोस्तों आज का ये वीडियो स्पेशली गर्ल्स के लिए, लड़कियों के लिए। बहुत सारी लड़कियों के मेरे पास जो commando academy है उस पर जब क्लास लेती है तब भी आते हैं लड़कियों के, और इस चैनल से भी काफ़ी बच्चियाँ जुड़ी हुई है, तो उनके लिए, लड़कियों के लिए ये पूरा का पूरा वीडियो है। क्या है इस वीडियो में कि ssc gd की जो जॉब है उससे रिलेटेड लड़कियों की बहुत सारी इंक्वायरी रहती है। ssc gd क्या सर ये जॉब हमारे लिए सही है या नहीं है, या हमको इसमें से कौन सी फर्स्ट चॉइस देनी चाहिए, कौन सी जॉब हमारे लिए अच्छी है, इससे रिलेटेड है। तो पहली बात तो ये बता दूं कि ssc gd के द्वारा आप आठ फोर्स में जा सकते हैं, SSF, NIA, CISF, CRPF, BSF, ITBP, Assam rifle और ITBP, SSB, इन सभी आठ फोर्स में आप जा सकते हैं। अब इनमें से सबसे अच्छी कौन सी है और सबसे बुरी कौन सी है, इसके बारे में काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन रहते हैं लड़कियों के विशेष करके कि सर हमको फर्स्ट चॉइस कौन सी देनी चाहिए या कौन सी ऐसी फोर्स है जिसमें फैमिली रखने की सुविधाएं सबसे अच्छी। पहली बात, पहला आपका जो क्वेश्चन रहता है कि ssc gd की जो जॉब है वो लड़कियों के लिए कैसी है। पहले मैं बता दूं ssc gd के द्वारा आप जिन फोर्सेस में जा रहे हैं आपने उनके बारे में नाम सुना होगा, जैसे बीएसएफ हो गई, सीआरपीएफ हो गई, या असम राइफल हो गई, ITBP हो गई, nia हो गई, एसएसएफ हो गई, सीआईएसएफ हो गई और एसएसबी। ये जितनी भी आठ फोर्सेस है इनके बारे में आपने कभी ना कभी कहीं ना कहीं जरूर सुना होगा। तो अगर आप मेरे से पूछ रहे हो कि जॉब कैसी है तो मैं आपको झूठ नहीं बोलूंगा, बिल्कुल चैलेंजिंग जॉब है जी, है बिल्कुल चैलेंजिंग जॉब है। देखो फोर्स की जो जॉब है सभी ऐसे ही रिस्पेक्ट नहीं करते इस दुनिया में। माँ की रिस्पेक्ट क्यों करते हैं, माँ की इतनी रिस्पेक्ट क्यों करनी, क्योंकि वो त्याग करती है सबसे ज़्यादा इस दुनिया में। अगर सबसे ज़्यादा अगर कोई त्याग करने वाला इंसान है वो होती है माँ। उसी प्रकार ये जितनी भी फोर्सेस है इसमें आपको बहुत सारी चीज़ों का त्याग करना पड़ता है। आपकी कुछ ऐसी खुशियाँ हैं, परिवार की, घर परिवार के जीवन से दूर रहना पड़ता है, हैं बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिनका त्याग करना पड़ता है। जब भी फोर्स में मैक्सिमम जो अभी प्रेजेंट टाइम में छुट्टी है वो है सेवेंटी फाइव डेज की। आप सोचिए आप अपने परिवार के साथ सिर्फ सेवेंटी फाइव डेज बिता सकते हो। कितने डेज? सेवेंटी फाइव डेज अपने परिवार के साथ बिता सकते हो पूरी की पूरी साल, तीन सौ पैंसठ दिन के ईयर में से। तीन सौ पैंसठ दिन का जो ईयर है इसमें से आप कितना दिन बिता सकते हो अपने परिवार के साथ? पिचहत्तर दिन। तो सबसे बड़ा चैलेंज तो यही है। अब लड़कियों के लिए बात आ जाती है कि लड़कियों के शादी के बाद में, शादी के बाद में लड़कियों पर ओवरलोड पड़ जाता है। क्यों? क्योंकि ससुराल रहे या परिवार मायके, जब छुट्टी होती है ससुराल रहे या मायके में रहे, या मायका, ठीक है, इन चीज़ों के बीच में काफ़ी फंस जाती है। तो पहली बात चैलेंजिंग है, जॉब में कोई परेशानी नहीं है, लेकिन देखिए चाहे ससुराल हो चाहे मायका हो, लेकिन ये देश की जो वर्दी है, फौजियों की जो वर्दी है, इसके सामने सब फीका हो जाता है। आपको ज़रूर करनी चाहिए ये जॉब जीवन में, क्योंकि अगर आपने ज़िंदगी पाई है तो कुछ ना कुछ चैलेंज ज़िंदगी में करना चाहिए। मैं बहुत खुश होता हूँ उन लोगों से मिलकर जो ये फोर्स में या फौजी बनने का सपना देखते हैं या जो लड़कियाँ फौजी बनने का सपना देखती हैं। आपको पता है वर्दी के अंदर आप अगर हो तो कितना भी खूंखार से खूंखार इंसान भी आपको इतनी रिस्पेक्ट देगा, कितना घटिया से घटिया गिरा हुआ इंसान भी आपके लिए इतनी रिस्पेक्ट दिखाएगा जिसकी हद नहीं है। तो आप सोचिए कितनी बड़ी रिस्पेक्ट है। तो उसमें ससुराल, मायका, ये सब छुप जाते हैं, बहुत छोटे वर्ड हो जाते हैं, ठीक है। जहाँ देश की बात आती है वहाँ ये सब बहुत ही छोटे बड़े वर्ड हो जाते हैं, बहुत छोटे से वर्ड हो जाते हैं, इसीलिए। लेकिन हाँ, ये मैं झूठ नहीं बोलूँगा, बिल्कुल चैलेंजिंग है। आपको बता दिया चैलेंजिंग क्यों है, क्योंकि इंसान परिवार के साथ रहना ज़्यादा पसंद करता है और फोर्स में रह के ये चीज़ें इनसे दूर रहना पड़ता है आपको एक समय तक। कम से कम आपको पता है इनमें सर्विस आपको 20 साल की कम से कम करनी पड़ेगी। कितने ईयर की? 20 ईयर की सर्विस आपको करनी पड़ेगी। ज़्यादा से ज़्यादा आपकी इच्छा आप कर सकते हो सत्तावन अट्ठावन उनसाठ साल तक, ठीक है, लेकिन कम से कम 20 ईयर की सर्विस करनी पड़ेगी। तो जॉब में किसी में कोई प्रॉब्लम नहीं है, सभी के सभी जो जॉब है वो अच्छी है, किसी प्रकार की कोई परेशानी नहीं है कि किसी प्रकार का फालतू हरासमेंट है या कुछ ऐसा है, तो ऐसा नहीं है। सभी जगह आपके भाई बंधु कोई ना कोई वहाँ पर ऑफिसर रैंक पे, कोई ना कोई किसी ना किसी रैंक पे आपके साथ में जो काम कर रहा है वो आपकी तरह ही है, आपके परिवार की तरह ही है, ठीक है। गंदे लोग सब जगह होते हैं, वो वैसे भी लोग मिल जाते हैं, लेकिन ज़्यादातर लोग अच्छे ही होते हैं। आपको भी पता है कि अभी दुनिया में अगर सभी गंदे हो जाते तो अब तक दुनिया नष्ट हो जाती। अच्छे लोगों का आंकड़ा हमेशा ऊपर रहा गंदे लोगों से, ठीक है। लेकिन चैलेंजिंग है, इसमें कोई शक नहीं। बाकी सभी फोर्स अच्छी है। अब आप पूछो कि आपकी फर्स्ट चॉइस कौन सी होनी चाहिए, तो आपकी फर्स्ट चॉइस कौन सी होनी चाहिए, तो मेरे हिसाब से आपकी फर्स्ट चॉइस होनी चाहिए C I S F, S S B, अगर एन आई ए के लिए सीट निकलती है तो एन आई ए, ठीक है। इसके बाद में B S F, C R P F, इनमें से आप कोई भी ले सकते हो। ये तीन फर्स्ट चॉइस आपकी होनी चाहिए। क्यों? क्योंकि इनमें सी I S F में फैमिली रखने की सुविधा अच्छी मिल जाती है, C I S F S S B में भी मिल जाती है और एन आई ए में भी फैमिली रखने की सुविधा मिल जाती है। अब अगर एस एस एफ में भी सीट अवेलेबल है तो एस एस एफ भी ठीक है, क्योंकि इसमें भी फैमिली परमिशन अच्छी मिल जाती है, आप जहाँ रह रहे हो अपनी फैमिली को साथ रख सकते हो, ठीक है। अब जो सबसे बड़ा एक क्वेश्चन हो रहता है लड़कियों का, क्या अगर मान लो वो लड़की दिल्ली में सी आर पी एफ में या उनके हस्बैंड रेलवे में है या और किसी एग्जाम में मतलब डिपार्टमेंट में सेंट्रल गवर्नमेंट, तो क्या वो एक जगह पोस्टेड हो सकते हैं? नहीं, ऐसा कोई रूल नहीं है। लेकिन अगर आप भी जैसे मान लो सी आर पी एफ में हो, आपके हस्बैंड भी सी आर पी एफ में है, इस कंडीशन में आप दोनों साथ रह सकते हो, ठीक है। अगर आप भी बीएसएफ में, आपके हस्बैंड भी बीएसएफ में तो रह सकते हो, आप भी सीआईएसएफ में, आपके हस्बैंड भी सीआईएसएफ में तो रह सकते हो। लेकिन हाँ, इस कंडीशन में, लेकिन अगर मान लो आपके हस्बैंड रेलवे में है और दिल्ली में पोस्टेड है, कहाँ पोस्टेड है, दिल्ली में पोस्टेड है, तो अपनी आप पोस्टिंग दिल्ली करा सकते हो, ठीक है। ये कोई कानूनी अधिकार नहीं है, आप रिक्वेस्ट करके अपने डिपार्टमेंट से कि इस प्रकार से हमारी फैमिली या मेरा हस्बैंड इस जॉब में रिक्वेस्ट करने से ट्रांसफर हो सकता है। तब जब आपकी फोर्स भी उस शहर में उसकी कोई बटालियन हो या उसके कोई बड़ा हेडक्वार्टर हो तो वहां पर आप पोस्टिंग करा सकते हो एज ए रिक्वेस्ट, ना कि कानूनी अधिकार आपको किसी प्रकार का, ठीक है। कानूनी अधिकार इसमें भी नहीं है, ये भी एज ए रिक्वेस्ट है, लेकिन ये मतलब ज़्यादातर सक्सेस होती है, इसमें कुछ टाइम पर होती है, कई बार नहीं भी होती है। तो जितनी भी लड़कियां फोर्स की तैयारी कर रही है, पहले तो उन सभी को मैं दिल से की अंतर्मन गहराइयों से हार्दिक अभिनंदन करता हूं, स्वागत करता हूं और आपके जज्बे को सलाम करता हूं, ठीक है। बिल्कुल फौजी बनना चाहिए, कोई बात नहीं, ज़िंदगी में केवल चूल्हा बर्तन पोछा ये करना ही ज़िंदगी नहीं है, ठीक है। जितनी भी मेरी बहनें तैयारी करती है, दिल से तैयारी करिए हमेशा ज़िंदगी में, कोई बात नहीं, ये ज़िंदगी है, यहाँ पर देश के लिए भी मर मिटने वाला इंसान चाहिए, ठीक है। सभी अगर चूल्हा चौका में लग जाएगा तो इस देश पे नाम करने वाला कौन बचेगा, ठीक है। तो जॉब कोई भी ख़राब नहीं है, आपको टेंशन करने की ज़रूरत नहीं है कि जॉब ख़राब है। जो मुख्य जो समस्या है वो मैं आपको बता चुका हूँ कि मुख्य समस्या क्या है, ठीक है। जय हिंद, जय भारत।